Hello my dear JEE electric दुनिया पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको graph theory पढ़ाऊंगा नहीं। Graph theory से किस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम होते हैं जेई लेवल पे, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Network theory में हम लोगों को एक graph theory भी पढ़ना पड़ता है, जिसमें क्या होता है कि आर्बिट्री नेटवर्क्स की जो होता है हम लोगों को एक ग्राफ फॉर्म करना पड़ता है। ओके, एंड ग्राफ आप सभी जानते हैं कि ग्राफ क्या होता है, कलेक्शन होता है नोड्स एंड ब्रांच का। ओके, कोई आपका क्वेश्चन भी अराइज कर देगा, मान के चलिए आपको कोई एक आर्बिट्री Network दे देगा कुछ इस तरह का और पूछ देगा कि इसका ग्राफ कौन सा बनेगा। तो आप देखिए इसमें नोड्स कितने हैं, तो आप नोड्स ज़रा देखिए तो एक आपका ए नोड्स होगा, फिर आपका ये, फिर ये और फिर ये, यानी कि आपका वन टू थ्री फोर, यानी कि फोर नोड्स है इस ग्राफ में। और ब्रांच की अगर बात कर ले तो ब्रांच आपका one two three four five और सिक्स, यानी कि सिक्स ब्रांच है। तो आप इसका ग्राफ कैसे फॉर्म कीजिएगा, तो जनरली आपका जो ग्राफ बनाने का एक जनरली क्या होता है कि ग्राफ बनाने के लिए हम जितना भी आपका इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स और जो आपका पैसिव एलिमेंट्स है उसे हम क्या करते हैं, ग्राफ बनाने के लिए शॉर्ट से रिप्लेस कर देते हैं, यानी शॉर्ट सर्किट करके उसे रिप्लेस करते हैं। और जो आपका इंडिपेंडेंट करंट सोर्स होता है उसे हम लोग रिप्लेस करते हैं विथ ओपन सर्किट। जैसे कि इसी का मान के चलिए ग्राफ बनाना है, तो कैसे बनाइएगा, नोड्स जितना है, अब सबसे पहले नोड्स बनाइए क्योंकि इसमें फोर नोड्स हैं, यानी कि ग्राफ में भी मेरा फोर नोड्स बनेंगे। ओके, कुछ इस तरह से नोड्स हैं। और आप सभी जानते हैं कि ग्राफ बनाने के लिए जो आपका पैसिव एलिमेंट्स या फिर आपका इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है उसे रिप्लेस किया जाता है विथ शॉर्ट सर्किट। तो यहाँ देखिए ये भी आपका ब्रांच सिक्स क्या है, ब्रांच सिक्स में आपका पैसिव एलिमेंट्स है यानी कि रेसिस्टर है, तो इसे हम कैसे रिप्लेस करेंगे, with a short circuit. Okay, branch four को देखिए तो ब्रांच फोर में भी आपका पैसिव एलिमेंट्स है, इसे आप कैसे शॉर्ट कीजिएगा, इसे भी शॉर्ट कर दीजिए ना। फिर आप फाइव देखिए, फाइव में क्या है, पैसिव है, इसे भी आप शॉर्ट कीजिए। टू देखिए, टू भी आपका पैसिव एलिमेंट्स है यानी शॉर्ट से। फिर वन देखिए, वन भी आपका पैसिव एलिमेंट्स है। फिर आपका फाइव देखिए, फाइव क्या है, आपका इंडिपेंडेंट करंट सोर्स है। और आप सभी जानते हैं कि ग्राफ फॉर्म करने के लिए इंडिपेंडेंट करंट सोर्स को क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं विथ ओपन सर्किट, यानी कि ये आपका ओपन रहेगा नोड पेयर थ्री एंड फोर, यानी कि नोड पेयर आपका थ्री एंड फोर क्या रहेगा, ओपन ही रहेगा। और ये आपका बन जाएगा वन टू थ्री फोर, यानी कि ये आपका हो गया, ये आपका सिक्स ये आपका टू, ये आपका फाइव ब्रांच, ये आपका फोर और ये आपका वन। तो आप ज़रा यहाँ पे, तो आप ज़रा यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आपका नंबर ऑफ ब्रांचेस नेटवर्क्स में कितने हैं, सिक्स है, एंड नंबर ऑफ ब्रांचेज आपका ग्राफ, ये आपका ग्राफ है, ये आपका ग्राफ है, एंड नंबर ऑफ ब्रांचेज इस ग्राफ में कितना है, फाइव। यानी कि आप देख रहे हैं कि आपका ग्राफ में जो है एक ब्रांच कम रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें आपका इंडिपेंडेंट करंट सोर्स है, यानी इंडिपेंडेंट करंट सोर्स के कारण ही आपका ग्राफ में क्या है कि एक ब्रांच आपका कम हो गया है। यही आपका कोई अगर इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स रहता, मान के चलिए मान के चलिए यहीं पे जो है एक आपका इंडिपेंडेंट जो है वोल्टेज सोर्स रहता तो क्या करते हैं, तो इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स के लिए आप सभी जानते हैं कि जब आपका Network में इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है तो जब हम उससे ग्राफ फॉर्म करते हैं तो इसको रिप्लेस करते हैं विथ अ शॉर्ट सर्किट। तो आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे three node pair three and four को शॉर्ट कीजिएगा, तो फिर ये आपका ब्रांच बन जाएगा वन टू, ये आपका ब्रांच बन जाएगा थ्री, यानी कि ये आपका थ्री ब्रांच बनेगा। तो आप यहाँ पे एक बात और नोट कर सकते हैं कि आप देख रहे हैं कि इसमें ग्राफ में नंबर ऑफ ब्रांचेज सिक्स भी है, और इससे पहले यानी कि जब आपका यहाँ पे इंडिपेंडेंट करंट सोर्स था तो उस केस में नंबर ऑफ ब्रांचेज क्या हो रहे थे, फाइव हो रहे थे। यानी कि आप एक बात नोट कर सकते हैं कि जो आपका ग्राफ में होता है नंबर ऑफ ब्रांचेज, या तो Network में जितने नंबर ऑफ ब्रांचेज होते हैं उसके बराबर हो सकते हैं या फिर उससे एक कम हो सकते हैं, लेकिन नंबर ऑफ ब्रांचेज आपका ग्राफ में कभी भी नंबर ऑफ Network यानी कि नंबर ऑफ ब्रांचेज जितने आपके Network में है उससे ज़्यादा नहीं होगा। ओके, यानी कि number of branches in a graph never be more than the number of branches in network. Okay ना, चलिए ये तो हमने ग्राफ बना लिया। ओके, ग्राफ में आपका दो कंसेप्ट आप दो कंसेप्ट आपका ध्यान में रख सकते हैं, एक आपका डायरेक्टेड ग्राफ होता है और एक आपका अनडायरेक्टेड ग्राफ होता है। ओके ना, तो सिंपली आप ध्यान में रखिए कि जिसमें आपका करंट ओरिएंटेशन आपका दिखा रखा हो, सपोज आपका इसमें करंट दिखा रखा हो कुछ इस तरह, ओके, करंट ओरिएंटेशन अगर दिखा रखा हो तो यही आप ग्राफ में करंट ओरिएंट करंट यही आप ग्राफ में क्या कीजिएगा, करंट करंट को दिखाइएगा, तो फिर ये ग्राफ आपका क्या हो जाएगा, डायरेक्टेड ग्राफ होगा। यही अगर इसमें अगर करंट का ओरिएंटेशन नहीं दिखाया जाए तो वह ग्राफ आपका फिर अनडायरेक्टेड। सिंपल है यार, जिसमें आपका करंट ओरिएंटेशन दिखा रखा हो वो आपका डायरेक्टेड ग्राफ, और जिसमें आपका करंट ओरिएंटेशन दिखाया नहीं गया हो तो वो आपका अनडायरेक्टेड ग्राफ होगा। जैसे ये आपका डायरेक्टेड ग्राफ, क्योंकि इसमें आपका करंट का ओरिएंटेशन है, ओके। एंड अगर कोई मान के चलिए आपका यही ग्राफ रहता, ओके ना, कोई आपका यही ग्राफ रहता कुछ इस तरह से वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे देखिए क्या आपका, क्या आपका ब्रांच डायरेक्टेड है, ब्रांच आपका डायरेक्टेड है नहीं है, यानी कि आपका ब्रांच डायरेक्टेड या ओरिएंटेड नहीं है, तो इस ग्राफ को हम लोग क्या कहेंगे, अनडायरेक्टेड ग्राफ। यार ये आपका अनडायरेक्टेड ग्राफ हो जाएगा और ये आपका directed graph, directed graph simple है। जानते हैं यहाँ पे एक और क्वेश्चन अराइज होता है, रैंक ऑफ ग्राफ आपसे पूछ देगा या फिर आपसे क्या पूछ देगा, डिग्री ऑफ नोड, ओके ना। तो अब देखिए इस ग्राफ के लिए अगर रैंक ऑफ निकालना हो, this graph, rank of this graph, यदि आपका पूछ दे क्वेश्चन यहाँ से अराइज कर देगा कि बताइए कि आपका एक ग्राफ है और इसका रैंक ऑफ ग्राफ पूछ दे, तो क्या कीजिएगा, देखिए रैंक ऑफ ग्राफ क्या होता है, रैंक ऑफ ग्राफ हम लोग लिखते हैं एन माइनस वन, यानी कि आपका रैंक ऑफ ग्राफ आप लिखिएगा तो N minus one, where N is number of nodes, okay ना। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, इतना यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे नंबर ऑफ नोड्स कितने हैं, तो आप सिंपली देख रहे हैं एक दो तीन चार, यानी कि फोर नोड्स है इस ग्राफ में, इसका फोर नोड्स है इस ग्राफ है, यानी कि rank of this graph, okay, rank of this graph N minus one, that means four minus one, यानी कि थ्री आपका इस ग्राफ के लिए रैंक ऑफ ग्राफ होगा, ओके। ये क्वेश्चन अराइज होता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, ओके ना। यहीं पे आपका इस ग्राफ के लिए भी देखिए तो इस ग्राफ के लिए भी रैंक ऑफ ग्राफ क्या होगा, इस ग्राफ के लिए थ्री ही होगा, क्योंकि इसमें भी नंबर ऑफ नोड्स क्या है, फोर है। यहीं पे आपका एक और क्वेश्चन अराइज कर देगा कि बताइए डिग्री ऑफ नोड्स क्या है, यानी कि इस ग्राफ, यानी कि यह ग्राफ दे देगा या इस टाइप का कुछ भी ग्राफ दे सकता है और पूछ देगा कि डिग्री ऑफ नोड निकालिए। तो देखिए डिग्री ऑफ नोड जो होता है हर एक नोड के निकलता है, किसी पार्टिकुलर ग्राफ के लिए नहीं, यानी कि डिग्री ऑफ नोड आप वन का भी लिख सकते हैं, डिग्री ऑफ नोड टू का, डिग्री ऑफ नोड थ्री का, डिग्री ऑफ नोड फोर का, यानी कि हर एक नोड के लिए आप डिग्री ऑफ नोड निकाल सकते हैं। तो आखिर कैसे निकालते हैं डिग्री ऑफ नोड? तो देखिए डिग्री ऑफ नोड निकालने के लिए क्या होता है कि जितना आपका इनकमिंग ब्रांचेज होते हैं अक्रॉस any nodes, यानी number of incoming branches across any node is called the degree of nodes. Suppose we have to write degree of node 1, okay, यानी कि अगर लिखना हो आपको डिग्री ऑफ नोड 1, तो आप देखिए यहाँ पे तो डिग्री ऑफ नोड यहाँ पे आप देखिए तो इस ब्रांच के, इस नोड्स के अक्रॉस इनकमिंग ब्रांचेज कितने हैं, तो देख रहे हैं कि आप यहाँ पे एक भी इनकमिंग ब्रांचेज नहीं है, यानी कि degree of node 1 is 0। Okay, फिर आप डिग्री ऑफ नोड 2 को लिखना चाहें तो देखिए डिग्री ऑफ नोड 2 के लिए इनकमिंग ब्रांचेज कितने हैं। ओके, इनकमिंग ब्रांचेज देखिए ना, तो इनकमिंग ब्रांचेज आप यहाँ पे देख रहे हैं कि सिर्फ 2, यानी कि 1 आपका इनकमिंग ब्रांचेज है। फिर आप डिग्री ऑफ नोड 3 भी लिख सकते हैं, डिग्री ऑफ नोड 3, तो 3 के लिए डिग्री ऑफ नोड कितना बनेगा, तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इनकमिंग ब्रांचेज कितने हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इनकमिंग ब्रांचेज आपका 1 2 3, यानी कि number of incoming branches is 3। फिर आप डिग्री ऑफ नोड 4 के लिए भी लिख सकते हैं, डिग्री ऑफ नोड 4 के लिए, तो यहाँ देखिए आप इनकमिंग ब्रांचेज कितने हैं, सिर्फ आपका ये इनकमिंग ब्रांचेज है, ये आउटगोइंग आउटगोइंग, यानी कि इनकमिंग ब्रांचेज आपका 1 है। ओके, एक और पॉइंट आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, यहाँ पे आप टोटल डिग्री ऑफ नोड, आप टोटल जो है डिग्री ऑफ नोड देखिए, यानी कि टोटल नंबर ऑफ, यानी कि टोटल डिग्री ऑफ नोड्स यहाँ पे अगर देखें तो क्या होगा, 3 एक 4 एक 5, degree of nodes 2, sorry यहाँ पे डिग्री ऑफ नोड्स 2 को लिखे तो डिग्री ऑफ नोड्स के लिए हमारा 2 बनेगा, क्योंकि आपका ये इनकमिंग है और ये इनकमिंग, ये 2, यानी कि फिर आपका टोटल अगर डिग्री ऑफ नोड्स देखिएगा तो क्या होगा, 0 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 1, यानी कि टोटल आपका डिग्री ऑफ नोड्स जो होगा 6। यानी कि अगर आप डिग्री ऑफ नोड्स हर एक नोड्स के लिए अगर डिग्री निकालते हैं और उसे ऐड कर दीजिएगा तो वो आपका नंबर ऑफ ब्रांचेज दिखा देगा, यानी कि number of branches in a graph. Okay, number of branches in graph आपको बता देगा यदि आप डिग्री ऑफ नोड्स यानी हर एक नोड्स के लिए आप डिग्री निकालिए और उसे ऐड कर दीजिए तो जो आपका टोटल नंबर निकलेगा वो आपका बताएगा number of branches in graph. देखिए यहाँ पे 6 आया टोटल डिग्री ऑफ नोड और 6 इसमें ब्रांच है, 1 2 3 4 5 6, है कि नहीं। इससे आगे चलते हैं तो आपका एक कंप्लीटेड ग्राफ और इनकम्प्लीटेड ग्राफ से भी क्वेश्चन अराइज होता है। तो आखिर क्या होता है कंप्लीटेड ग्राफ? ओके, तो कंप्लीटेड ग्राफ में क्या होता है कि जो आपका एवरी नोड्स पेयर बनते हैं, एवरी नोड्स पेयर के अक्रॉस जो होता है आपका केवल एक ही ब्रांच कनेक्ट होगा। यानी यदि every nodes pair, every nodes pair के अक्रॉस यदि केवल और केवल एक ब्रांच कनेक्टेड हो तो उस ग्राफ को हम लोग कंप्लीटेड ग्राफ कहते हैं। ओके ना, जैसे इस ग्राफ को देखिए, इस ग्राफ को आप देखिए तो इस ग्राफ में कितने नोड पेयर हैं, यानी कि एक आपका नोड पेयर बनेगा 1 2 1 2, फिर आपका दूसरा नोड पेयर 1 3 फिर आपका वन फोर, फिर आप देखिए तो टू फोर आपका नोड पेयर बन रहा है, फिर आपका थ्री फोर और फिर आपका बनेगा टू थ्री। ओके, यानी कि नंबर ऑफ नोड्स जो है हमारा सिक्स बन रहा है। और हर एक नोड्स पेयर के क्रॉस देखिए केवल इस ग्राफ में एक ही ब्रांच जो है कनेक्ट है, यानी कि ये ग्राफ मेरा क्या है, ये ग्राफ क्या है, कंप्लीटेड ग्राफ। और अदरवाइज आप कह सकते हैं कि that graph is uncompleted graph. जैसे कि इस ग्राफ को देखिए, इस ग्राफ को देखिए तो इसमें भी नंबर ऑफ नोड पेयर्स जो है आपका सिक्स है। ओके, इसमें भी आपका number of node pair six बनेंगे क्योंकि आपका इसमें वन टू बनेगा, टू थ्री, उसके बाद one four, two four, three four and two three, यानी कि इसमें भी आपका नंबर ऑफ नोड पेयर जो है आपका सिक्स बन रहा है। लेकिन आपका देखिए हर एक नोड पेयर्स के क्रॉस क्या वन ब्रांच है, नहीं है। तो आपका नोड पेयर अगर बात करते हैं वन और थ्री, तो क्या नोड पेयर वन और थ्री के क्रॉस ब्रांच कनेक्ट है, नहीं कनेक्ट है, यानी कि ये ग्राफ आपका अनकनेक्टेड ग्राफ हो जाएगा। ओके ना। फिर यही आपका सपोज आपका कुछ इस तरह से दे दिया जाए, ओके, और फिर आपका ये कनेक्ट कर दे और पूछ दे कि बताइए कौन सा ग्राफ है, तो ये ग्राफ भी आपका क्या है, अनकनेक्टेड ग्राफ है, क्योंकि देखिए नोड पेयर आपका थ्री एंड फोर के क्रॉस क्या है, टू ब्रांच कनेक्टेड है। और कंप्लीटेड ग्राफ के लिए आप सभी जानते हैं कि कंप्लीटेड ग्राफ के लिए क्या होना चाहिए, हर एक नोड पेयर्स के क्रॉस केवल और केवल एक ब्रांच कनेक्टेड होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे दो ब्रांच कनेक्ट है, यानी कि ये ग्राफ आपका क्या है, अनकम्प्लीटेड ग्राफ है। ओके, और नंबर ऑफ ब्रांचेज आपको पूछ देगा कि बताइए कि number of branches for a given graph, तो आपको नंबर ऑफ ब्रांचेज इजीली आप फाइंड कर सकते हैं यदि आपको पता हो कि ग्राफ आपका दिया हुआ ग्राफ कंप्लीटेड ग्राफ है या अनकम्प्लीटेड ग्राफ है। ओके, यदि आपका दिया हुआ ग्राफ अगर कंप्लीटेड ग्राफ है तो आप इजीली फाइंड कर सकते हैं कि आपका इसमें नंबर ऑफ ब्रांचेज कितने बनेंगे। ओके, सपोज जैसे ही आपका ये <clears throat> ये क्या है, कंप्लीटेड ग्राफ है, तो कंप्लीटेड ग्राफ के लिए जो आपका नंबर ऑफ ब्रांचेज निकालने का फॉर्मूला होता है वो होता है आपका N C two. Okay, number of branches in a completed graph is N C two. इसे आप एक्सटेंडेड फॉर्म में लिखिएगा तो ये आपका N minus N into N minus one divide by two, यानी कि इस फॉर्मूले से आप number of branches in a completed graph निकाल सकते हैं। लेकिन आप ध्यान दीजिए, इस फॉर्मूले से आप number of branches in incompleted graph में आप नहीं फाइंड कर सकते। ओके, सिर्फ आप number of branches for a completed graph आप इस फॉर्मूले से यानी कि एन सी टू या फिर आप इसे N into N minus one divide by two से आप निकाल सकते हैं number of branches in a completed graph. जैसे कि सपोज आपको ये ग्राफ दे देता और पूछ देता है कि बताइए नंबर ऑफ ब्रांचेज जो है कितने बनेंगे इस ग्राफ में, तो आपको बस नोड बस काउंट कर लेना है। ऐसे आप यहाँ पे ब्रांच भी काउंट करके बता सकते हैं कि नंबर ऑफ ब्रांचेज कितने हैं, लेकिन नंबर ऑफ ब्रांचेज आपको ना दिया हो, सिर्फ आपको नोड पता हो कि किसी कंप्लीटेड ग्राफ के लिए आपका नोड पता हो। ओके, जैसे आपका वन टू थ्री फोर, यानी इस ग्राफ के लिए मेरा नंबर ऑफ नोड क्या है, फोर है, और पूछ देता कि बताइए इसका ब्रांच कितने बनेंगे, तो बस आपका simply n into n minus one divide by two, यानी कि आपका four into four minus one divide by two, यानी कि four into three divide by two, यानी कि आपका सिक्स जो है ब्रांच आपका बनेगा इस नंबर ऑफ नोड्स फोर के लिए, वो भी किसके लिए, अगर ग्राफ कंप्लीटेड है तो। चलिए ये तो ठीक है कि ग्राफ यदि कंप्लीट है तो हम नंबर ऑफ ब्रांचेज बता सकते हैं by using this formula N C two, यानी कि n into n minus one divide by two, यानी कि इस फार्मूले के सहारे जो है हम नंबर ऑफ ब्रांचेज बता सकते हैं फॉर अ कंप्लीट ग्राफ। लेकिन ग्राफ इनकम्प्लीट है तो फिर कैसे बताइएगा आप नंबर ऑफ ब्रांचेज, ओके, तो फिर कैसे बताइएगा, तो आप फिर भी बता सकते हैं नंबर ऑफ ब्रांचेज। इसके लिए आपको थोड़ा सा पापड़ बेलना पड़ेगा, आपको रिड्यूस मैट्रिक्स में जाना पड़ेगा, फिर उसका ट्रांसपोज निकालिएगा, फिर जाके आप प्रोडक्ट कीजिएगा और तब जाके आप डिटर्मिनेंट निकालिएगा, तब जो आपका नंबर आएगा वो आपका होगा number of branches in number of branches for any network, sorry number of branches for any graphs के लिए आप निकाल सकते हैं। जैसे कि number of branches, number of branches for any graph is equal to होता है determinant of reduce matrix and transpose matrix, यानी कि रिड्यूस मैट्रिक्स, ये आपका रिड्यूस मैट्रिक्स और ये आपका ट्रांसपोज रिड्यूस मैट्रिक्स है। रिड्यूस मैट्रिक्स एंड ट्रांसपोज निकालिएगा उसका रिड्यूस मैट्रिक्स का, फिर आप प्रोडक्ट कीजिएगा, उसके बाद यदि आप डिटर्मिनेंट निकालते हैं तब जाके आपका जो नंबर आएगा वो आपको बताएगा number of branches for any graphs. लेकिन सिंपली यदि आप जानते हैं, आपको पता है ग्राफ का कंसेप्ट यानी कि कंप्लीट है या फिर इनकम्प्लीट, तो सिंपली आप इस फार्मूला का यूज करके आप नंबर ऑफ ब्रांचेज बता सकते हैं। जनरली जेई लेवल पर आपका number of branches for incomplete graph के लिए पूछता नहीं है, आपका सिर्फ कंप्लीट ग्राफ के लिए पूछेगा कि बताइए कोई आपका कंप्लीट ग्राफ है उसमें आपका नंबर ऑफ नोड्स आपका फोर या कितना भी नोड दे दे उसका फर्क नहीं पड़ रहा है, मतलब पूछ देगा कि नंबर ऑफ नोड जो है कंप्लीट ग्राफ के लिए फोर है, तो बताइए नंबर ऑफ ब्रांचेज कितने बनेंगे इस कंप्लीट ग्राफ में। तो सिंपली आपको फार्मूला यूज करना है n into n minus one divide by two, यानी कि आपका four into three divide by two, यानी कि आपका सिक्स जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। बस क्वेश्चन इसी तरह का फ्रेम होता है। कोई आपका पूछ देगा कि किसी कंप्लीट ग्राफ के लिए आपका नंबर ऑफ ब्रांचेज फोर है, तो बताइए नंबर ऑफ ब्रांचेज कितने बनेंगे, ऑप्शन दिया रहेगा सिक्स आप टिक कर दीजिएगा। इसी तरह और भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, ओके ना।
लेकिन जेई लेवल पर आपका इनकम्प्लीट ग्राफ के लिए पूछता नहीं कि बताइए number of branches in incomplete graph में कितने बनेंगे, यानी कि आपका नहीं पूछता है कि इनकम्प्लीट ग्राफ आपका दे दिया और उससे पूछ दे कि नंबर ऑफ नोड्स उसमें उतने हैं या इनकम्प्लीट ग्राफ है तो उसका नंबर ऑफ ब्रांच कितने बनेंगे। इस टाइप का क्वेश्चन फ्रेम नहीं होता जेई लेवल पर, ओके ना।